उत्तर प्रदेश की सियासत में इन दिनों लगातार अपने सियासी बयानों के चलते सुर्खियों में बने हुए हैं आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद। कभी चंद्रशेखर आजाद सपा मुखिया अखिलेश यादव को लेकर अपनी बात रखते हैं तो कभी इशारों इशारों में वह बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो mayawati के समर्थन में अपनी बात रखते हुए नजर आते हैं, उनकी तारीफ करते हुए देखे जाते हैं। लेकिन दूसरी ही तरफ उत्तर प्रदेश की 80 की 80 लोकसभा सीटों को लेकर mayawati अखिलेश यादव इस तरह से रणनीतियां बना रहे हैं जिससे कि कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आजाद को भी चुनौती मिल चुकी है। नगीना लोकसभा सीट जहां से चंद्रशेखर आजाद लगातार दावा ठोकते हुए नजर आ रहे हैं कि वह नगीना से ही चुनाव लड़ेंगे। आज नामांकन पत्र भी उन्होंने भरा, लेकिन इसी बीच अब बहुजन समाज पार्टी की तरफ से ऐलान कर दिया गया है। जानकारी दे दें कि बहुजन समाज पार्टी ने नगीना लोकसभा सीट से सुरेंद्र पाल को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। बीएसपी सम्मेलन में नगीना लोकसभा प्रत्याशी की सुरेंद्र पाल की घोषणा हुई है। नगीना लोकसभा के निजी बैंकेट हॉल में बसपा सम्मेलन कार्यक्रम का आयोजन हुआ और इस कार्यक्रम में उम्मीदवार का ऐलान कर दिया गया है। जानकारी दे दें कि बसपा ने सुरेंद्र पाल पर भरोसा जताया है। आखिरकार सुरेंद्र पाल कौन है? सुरेंद्र पाल को पुरकाजी विधानसभा से 2022 में चुनावी मैदान में बसपा ने उतारा था। विधानसभा चुनाव में सुरेंद्र पाल को हार का सामना करना पड़ा था। इस चुनाव में वह तीसरे नंबर पर रहे थे और रालोद उम्मीदवार अनिल कुमार की इस सीट पर जीत हुई थी। और नगीना सीट जो इस समय बसपा के कब्जे में है, पार्टी ने मौजूदा सांसद गिरीश चंद्र का टिकट काटकर सुरेंद्र पाल सिंह पर दाव लगाया है। वहीं दूसरी ही तरफ नगीना सीट में देखा जाए तो बिजनौर जिले की पांच विधानसभा सीटें आती हैं। समाजवादी पार्टी की तरफ से यहां पर मनोज कुमार प्रत्याशी हैं तो वहीं बीजेपी की तरफ से ओम कुमार प्रत्याशी हैं। अब देखना होगा कि आखिरकार बाजी कौन मारता है। 2009 में बीजेपी ने जीत हासिल की थी, वहीं 2014 में समाजवादी पार्टी जीत हासिल की थी, लेकिन 2019 में सपा और बसपा के गठबंधन ने जीत हासिल की। अब देखना होगा कि इस बार के लोकसभा चुनाव में क्या चंद्रशेखर आजाद बाजी मार लेंगे या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।